Arvind Kejriwal सत्य के साथ थे और सत्य के साथ रहेंगे। केजरीवाल की अंतरिम जमानत पर आम आदमी पार्टी की तरफ से अब प्रतिक्रिया सामने आई है और आतिशी ने कहा कि केजरीवाल को बेवजह जेल में रखा गया है। आपको बता दें, आज सर्वोच्च अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से Arvind Kejriwal को कथित शराब घोटाले मामले में अंतरिम जमानत दे दी गई है और कोर्ट ने साफ तौर पर कहा कि अब जो मामला CBI में चल रहा है उसमें Arvind Kejriwal जेल में, जिसकी सुनवाई 18 जुलाई को होनी है।
जनता पार्टी को ये पता था, उनको पता था कि राउज एवेन्यू कोर्ट से जमानत मिल गई है, उनको पता था कि सुप्रीम कोर्ट से भी जमानत मिल जाएगी, इसीलिए उन्होंने एक और षड्यंत्र रचा और सुप्रीम कोर्ट में जिस दिन Arvind Kejriwal जी की जमानत का केस आना था, उससे पिछले दिन अपने एक और राजनीतिक हथियार CBI से Arvind Kejriwal जी को गिरफ्तार करवा लिया। क्यों किया गिरफ्तार CBI से? सिर्फ और सिर्फ इसलिए गिरफ्तार करवाया कि अगर ईडी के केस में जमानत मिल गई तो Arvind Kejriwal जी बाहर आकर 10 गुना स्पीड से दिल्ली के लोगों का काम करने लग जाएंगे।
अंतरिम जमानत का मतलब अपराध मुक्त होना नहीं होता है। और जहां तक मेरी जानकारी, एक बार ऑर्डर आने दीजिए पूरा। अभी एक मामले में मिली है, Arvind Kejriwal पे तो भ्रष्टाचार के अनेक मामले हैं, तो एक बार निर्णय पूरा आने दीजिए, उसके बाद समझाते हैं।
तो सुप्रीम कोर्ट से जो अंतरिम जमानत मिली है ईडी वाले मामले पर, उसको लेकर वीरेंद्र सचदेवा को आप सुन रहे थे। लेकिन इधर आईटीओ में दिल्ली में बीजेपी प्रदर्शन कर रही है। क्यों कर रही है? वो कर रही है महंगी बिजली को लेकर, और इसीलिए बिल जलाकर जो है, जो बिजली के बिल है उनको जलाकर ये प्रदर्शन किया जा रहा है। दिल्ली का आईटीओ जहां पर महंगी बिजली को लेकर ये प्रदर्शन हो रहा है। पीपीएसी चार्ज जो है वो बढ़ाकर महंगी की है बिजली की दर, ये कहना है बीजेपी का। और प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा को इस वक्त आप देख पा रहे हैं और सीधा आपको लोमस के पास ही लिए चलते हैं।
ये नहीं है कि मैं पैसे क्यों लूट रहा हूं अभी भी। शर्म आनी चाहिए ऐसे आदमी को।
टोटल पीपीएसी को वापस लाना चाहिए, केजरीवाल जी को शर्माना चाहिए। झुग्गी झोपड़ी क्लस्टर में जो लोग रह रहे हैं, गरीब गुरबा लोग रह रहे हैं, जिनके बल पे आप सत्ता में आए, ये आपको उखाड़ फेंकेंगे। हर साल आप पीपीएसी बढ़ा रहे हैं।
आपको एक तस्वीर हम दिखाना चाहेंगे। यहाँ पे जो अध्यक्ष है, दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष है, वो बैरिकेड पर चढ़े हुए हैं, उनके हाथ में कई बिजली बिल है। और साथ ही साथ ही आपको ये भी बता दें कि अभी कुछ देर पहले जो बिजली बिल थे, वो बढ़े हुए बिजली बिल थे, उनको जलाया गया है। यहाँ पे विरोध किया गया है और वो विरोध आप देख सकते हैं, जो कार्यकर्ता यहाँ पे आईटीओ के पास पहुंचे हैं दिल्ली बीजेपी के, उनके वो लगातार ही विरोध करते हुए दिख रहे हैं। और अब दिल्ली की जनता लगातार परेशान हो रही है, पहले पीने के पानी को लेकर के, बिजली को लेकर के।
ये सब शरारतें जेल के अंदर बैठ करके हर साल पीपीएससी को बढ़ाना, फिक्स चार्जेस के ऊपर भी लगना, ये सरासर डाका है गरीब गुरबा।